नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम deworming के बारे में जानने वाले हैं और लाइव आपको करके दिखाऊंगा कि किस तरह से हम बड़ी आसानी से deworming कर सकते हैं। बहुत सारे पेट पेरेंट्स हैं जिन्हें पता नहीं होता है कि deworming कैसे करना चाहिए, तो आज इस वीडियो में हम लाइव करके दिखाएंगे और कैसे करना है, क्या उपाय है, ये सारी बातें आज इस वीडियो में जानेंगे। तो deworming बहुत तरीके से होता है दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको यही बताऊंगा कि deworming के लिए सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमारे कैट या डॉग का वेट कितना है, क्योंकि deworming वेट के हिसाब से किया जाता है। तो अगर आपका कुत्ता दस किलो का है तो उसमें एक टैबलेट का इस्तेमाल होता है और बहुत सारी कंपनियां deworming का टैबलेट जो है सप्लाई करती हैं। तो आज हम ये बताएंगे कि कैसे हम बड़ी आसानी से deworming कर सकते हैं। हमारे साथ मौजूद है जी एस जी एस जो कि बहुत ही ज़्यादा वफादार है, बहुत ही ज़्यादा सिंसियर है और हमें काफ़ी कोऑपरेट भी कर रहे हैं। तो आज हम इस वीडियो के ज़रिए यही बताएंगे कि घर में आप बड़ी आसानी से deworming कर सकते हैं। लेकिन मेरी सारी व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है कि अगर आप deworming के बारे में जानकारी नहीं है तो आप मेरी पिछली वीडियो को भी देख सकते हैं, जिसमें मैंने आपको डिटेल्स में बताया है कि कैसे हम deworming कर सकते हैं। अगर आप deworming करना चाहते हैं अपने डॉग या कैट का, तो उसके लिए पहले आप अपने एनिमल एक्सपर्ट की एडवाइस ज़रूर लें। तो आज हम इस वीडियो में शुरू करने जा रहे हैं कि कैसे हम बड़ी आसानी से अपने डॉग या कैट की deworming कर सकते हैं। तो आज हम यूज़ करने वाले हैं टैबलेट और कैसे उसे सर्व करना है, आइए मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको बताता हूँ कैसे हम उसे deworming कर सकते हैं। सबसे पहले हम deworming का टैबलेट लेते हैं और deworming का टैबलेट बहुत सारी कंपनियों का होता है। तो मैं आपको यही बोलूँगा कि पहले आप उसका पाउडर बना लें, हो सके तो आप जितना हो सके उतना उसे बारीक बना लें, ताकि जब आप उसे ग्रेवी के साथ देंगे, चाहे डॉग ग्रेवी के साथ दे चाहे कैट ग्रेवी के साथ दे, तो वो इतना पतला हो चुका हो, इतना पाउडर हो चुका हो, ताकि वो ग्रेवी में आसानी से मिक्स हो जाए। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। सबसे पहले पाउडर जो है आपको एक बाउल में डाल देना है ऐसे, ठीक है। फिर आपको डॉग ग्रेवी लेना है और थोड़ा सा सावधानी रखने की ज़रूरत है वहाँ पर। आप डॉग ग्रेवी लीजिए, फिर उसे उंगली से मिक्स करके आप उसे दे दीजिए। आप देख सकते हैं बड़ी आसानी से deworming किया जा रहा है और काफ़ी इंटरेस्ट लेके जी एस खा भी रहे उसे, और उम्मीद करता हूँ ये जल्द से जल्द उसे ख़त्म भी कर देंगे। Good boy.
Good boy, good boy. आप देख सकते हैं बड़ी आसानी से हमने deworming कर दिया, वो भी सक्सेसफुली। तो ऐसे आप भी अपने घर में deworming कर सकते हैं। मेरी सारी व्यूवर्स से रिक्वेस्ट है कि अगर आप deworming करने जाते हैं अपने कैट या डॉग की, तो आप ये मेक श्योर हो जाए कि आपको उसके बारे में नॉलेज होना ज़रूरी है, तो अभी आप उसका उसका deworming करें, अदरवाइज़ deworming ना करें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।